जय जबान जय किसान, नमस्कार दुआ सलाम कैसा आप सब आसा करते हैं, आप सब बहुत अच्छे हैं आज के इस बीडियों बात करने वाले हैं आज के आलू के भाव की जानकारी के लिए आप सभी भाईयों को बताते चले कि आज जो आलू का भाव है वो आपका सभी जगे आलू के भाव में क्रेंट देखने को मिला हुआ है आज की इस बुड़ों बात करने वाले हैं वेश्ट वंगाल के आलू के भाव की और कानपुरमंडी के आलू के भाव की और आगरा मंडल के आलू के भाव की तो सबसे पहले तो आप सभी भाईयों को जानकारी के लिए बता दें कि कानपुरमंडी में आमदनी और भी कम हो गई है आलू के दाम में उच्छाथ और भी आ गया है मतलब कानपुरमंडी में आमदनी जो है लगबग 33 वोटर की है और आलू का जो भाव है वो आपका सपेद आलू जो है आपके 400 से लेकर और 525 रुपे प्रती मन के हसाब से भी रहे हैं और लाल आलू जो है आपके 500 से लेकर 500 रुपे प्रती मन के हसाब से भी रहे हैं न्यू हाइलेंड आलू और सिंदूरी जो आपकी है वो पांसो से लेकर पांसो पचासो प्रति मन के हसाब से भीक रही है बही नए आलू जो है लगबग सासो से लेकर आठसो कटे पहुंचे हैं मतलब एक आध गारी पहुंची है और आलू का जो भाव है वो आपका मोटा आलू जो है आपका नया वो सासो से लेकर आठसो पर परति मन के हसाब से भीक रहे और मीडियेम का कोई भाव नहीं होता है मैंनला बहुंचे होता है बहुंचे कानपपर ओल्वन्णी में आपका जो गुल्ला और किर्री और बीजा ये तीनों चीजें बैलेंस में है और इनी का बैलेंस है बाद वगी छट्टा माल बढ़िया विक्री हो रही है अच्छी तरीके से विक्रा है सब कुछ ठीक ठाक है और सब कुछ ठीक ठाक होने बाला भी है बीजग बिक्र नहीं रहा है गुल्ला चट्टी फिर भी बिक्र लगे हैं अब बात कर लेते हैं आगरा और वेश्ट बंगाल की वेश्ट बंगाल की बात करें वेश्ट बंगाल में आज 50 रुपर तक काउचाल देखने की मिला है वेश्ट बंगाल में 650 से लेकर 732 रुपे प्रती कट्टा के हिसाब से आलू की बिक्री होने लगी है पहले 665 थी फिर 670 हो गई थी अब आपकी लगवग 732 रुपे प्रती कट्टा के हिसाब से आलू की बिक्री हो रही है वेश्ट बंगाल होगली डिश्टिक में पही बात करें वेस्ट बंगाल बालों के लिए अभी आलू में कितना टाइम है वेस्ट बंगाल बालों के लिए अभी आलू में लगबगा आपका डेड़ से लेकर दो मैने का टाइम है वही आपका अगरा मंडल बालों के लिए भी डेड़ से लेकर दो मैने तक का टाइम प्लीज वो लोग अपड़ाएं नहीं, सब कुछ ठीक होगा, सब कुछ अच्छा होगा, आलू के दाव में धीरे धीर करके उचाल आ रहा है, जो रासन आलू है वो अपना धीरे धीर करके निकाल सकते हैं, वो उनको एक बार समय मिल जाएगा, और अब एक महत पूर जानकर य है कि अभी आप लोग के सामने जो एड़ा दिखाई दे रहा है मल्टी Π्लाइर का, यह मल्टी प्लाइर वो प्रोडेक्ट है, जो कि आप किसी भी फसल में और कभी वी और किसी भी बक्त, इसको आप पानी के साथ या या हैacy स्फ्रेय करके लगा सकते हो, यह प्रोडेक्ट अधिक जानकारी के लिए आप लोग जो है इस नंबर पर सब्रक लिजेगा ये नंबर मेरा खुद का है और मुल्टिप्लियर के बारे में आपको मैं पूरी जानकारी दे दूगा हाला कि कुछ किसान भाई ये कहेंगे कि आप अपने प्रोडेक्ट का प्रचार कर रहे हो नहीं भाई ऐसा नहीं कहा रहे हैं लेकिन मेरा कहना ये है कि सीदी बात समझो सव की बात एक जब हमारी मिट्टी सही होगी तो हमारा फसल भी सही होगा विट्टी सही होगी तना सही होगा तना सही होगा तो सब को ठीक होगा तो प्लीज आप लोग जो है अधिक जान्द काने के लिए इस नंबर में सब्रक कर सकते हो